रानों चडिया की बेटी गुडिया अभी बहुत चोटी थी लेकिन उसे सजने सवरने का बहुत सोख था वो अपने मम्मा के मैकप से छुप छुप कर मैकप किया करती गुडिया बेटी मैं आपकी मासे के घर जा रही हूँ, आप भी जल्दी से त्यार हो जाएं, नहीं मम्मा आप ही जाएं, मुझे अपना होमवर्ग करना है, वरना मेरी टीचर जी मुझे बहुत डाटेंगी, ठीक है तो बेटा, आप अपना होमवर्ग करें, मैं साम होने से प आज कुमार यो जैसी अभी जाकर कोकी को दिखा के आती हूं फिर गुडिया गोरी कवी के घर जाती है गुडिया तू तो बहुत संदर लग रही है बिल्कुल टीवी की हिरोईन जैसी क्या ये सब तेरी ममा ने किया है नहीं कोकी ममा घर पे नहीं है और ये सब तो मैंने खु मुझे भी अपना जैसा बना दे मैं भी संदर दिखना चाहती हूं हाँ हाँ कोकी क्यों नहीं तू अपनी ममा का मेकप दे मुझे फिर देखना मैं कैसे तुझे राजकुमारियों जैसा बना दूंगी फिर तू अपने आपको भी नहीं पहचान पाईगी फिर कोकी अपनी म बोस्तों को भी तो पता चले हम कितने संतर हैं फिर कौकी गोडिया को घर से बाहर ले जाती है उन्हें जो भी पक्षी देखता कुछ देर के लिए तो देखता ही रह जाता और फिर हासने लगता गोडिया कोकी आपके सकूल में कोई competition है जो आप ऐसे सजी हो नहीं मिठू अंकल हमारे सकूल में कोई competition नहीं है हम दोनों तो खुछ से त्यार हुए हैं हम बहुत अच्छे लग रहे हैं ना आरे बेटा तुम दोनों का तो कोई मुकावला नहीं तुम दोनों बहुत अच्छे लग रही हो पर जादा देर पहार मत घूमा ऐसे बोलते हुए मिठो तोता वहां से चला जाता है और वो दोनों सहीली भी बड़ी खुशी से पूरा जंगल गूमती है और हार ठक कर आखिर में नदी के पास बैठ जाती है कोकी मेरी ममा तो साम को घर आएंगी और तेरी ममा कहां गई है अगर गोरी आंटी ने हमें ऐसे देखा तो वो बहुत गुस्सा करेंगी हाँ गोडिया वो तो है पता नहीं ममा लूसी आंटी के साथ कहां गई है अब मैं जाती हूँ घर कहीं ममा ने मुझे ऐसे देखा तो वो बहुत गुस्सा होंगी कोकी ने इतना कहा ही था कि तभी वहाँ पर गुरी कवी आ जाती है और हो बहुत गुस्से में थी कोई मैं तुझे कब से ठूण रही हूं और तु यहां बैठी है और यह क्या यो पत कर दिया, और फैसर गोर्पाने की कोड़ी आंटी जी मैंने अपने मन से मिल्सक कर देत嚓 को की ने ही बोले ता यह अमन चुनमे से возь शाव कर दिया गोरी गुडिया के गाल पर एक जोरदार थपड मारते हुए कहती है चुप एकदम चुप हो जा मेरी कोकी बेटी बहुत भोली है तू ही नहीं टिकती एक जगा पर अगर फिर से मेरी बेटी का मेकप किया तुझे मार मार के कही का न छोड़ूगी चल कोकी अब घर चल ऐसे कहते हुए गोरी अपनी बेटी को वहां से ले जाती है गुडिया भी रोती रोती अपने घर जाती है साम होते ही रानो चड़िया भी घर आती है गोडिया मेरी बेटी क्या हुआ? और आपके गाल पे ये निसान कैसा? लगता है किसी ने आपको थप्ड मारा है जल्दी बताई, जल्दी बताई मुझे मामा मामा, पहले आप मुझे बादा करें कि आप भी मुझे नहीं मारोगी तब ही मैं आपको सच बताऊंगी पिसा नहीं करना चाहिए था फिर रानो गौरी के घर पहुँच जाती है गौरी बहन अभी मेरी गुडिया बहुत छोटी है उसे आपके जितने समझ नहीं है तो क्या हुआ जरासा मेक अप उसने कोकी को भी लगा दिया को गुडिया को थपड मारने की कोई जरूरत नहीं थी आप उसे डाट भी तो सकती थी रानो, मेरे लेके तेरी बेटी दिन भर मेकप करे और साथ में तू भी उसको लिपेश्टिक बिंदी कजरा लगा लेकिन मेरी बेटी से दूर रहना अगर उसने अपने सोक मेरी बेटी को सिखाए तो मैं उसे ऐसे ही मारूँगी क्या कर लेगी तू मेरा ठीक है गोरी आज के बाद मेरी गुडिया कोकी से बाते भी निकरेगी और आप भी ये बात कोकी को अच्छे से समझा देना ओ हो हो आई बड़ी मुझे सिखाने मैंने तो कब कोकी से मना कर दिया वो तेरी बेटी से लाखो दूर रहेगी अब तू भी भाग यहां से फिर रानो चड़िया भी चुपचाप वहां से अपने घार आती है दीरे दीरे समय गुजरता गया गुडिया अब बड़ी हो गई थी लेकिन अभी भी उसका मेकप करना नहीं छूटा था ये मिठाई ले लूसी बेहन मैंने अपनी बेटी के लिए बहुत अच्छे घर का रिस्ता ढूडा है खाएं खाएं जी भर के मठाई खाएं बहुत बधाई गोरी बेहन ये तो बड़ी खुसी की बात है वैसे रानो बेहन आपने भी गुडिया के लिए अभी तक कोई रिस बैस गुडिया बेटी मैं कुछ नहीं जानती अब आपको साधी करनी ही होगी मैं आखिर कब तक दूसरों की बाते सुनूं नहीं मम्मा मैं साधी नहीं करूंगी और वैसे भी कुछ दिनों की ही तबाथ है फिर मैं खुद से काम करना सिरू कर दूंगी इस तरह से कुछ दिन बीट जाते हैं गुडिया ने घर में ही काम करना शुरू कर दिया था वो पालर की फीस कम लेती थी और मेकब बहुत अच्छा करती थी जिससे उसके घर में ग्रहकों की लाइन लगी रहती थी ममा आज मेरी शादी है और आपकी पालर वाली कहा है मुझे तयार नहीं कराना बेटी कोकी अभी अभी तेरी पालर वाली का ही फोन था उसकी तब्यत अचानक से खराब हो गई है इसे लिए वो नहीं आपाएगी ममा अब क्या होगा मैं बिना मेकप के मंदप में कैसे जाऊंगी मेरी साधी कैसे होगी बेटी कोकी इतनी जल्दी दूसरी पालर वाली को कहां से लाएंगे तो अपने आप से सज ले और गुडिया को ही देख ले जब वो छोटी थी तो कितना अच्छा मेकप क्या करती थी तो वैसे ही अब तू भी कर ले नहीं पापा ममा के डांटने के बाद मैंने तो कभी भी हाथ नहीं लगाया सजने सवरने को इसलिए मुझे को कुछ भी नहीं आता गोरी जी फिर तो चल्दी करो कुकी को गुड़िया के घर ले जाओ वो ही अच्छा मेक अप करती है नहीं नहीं कालू जी मैं उस रानों चुडिया के घर नहीं जाओंगी तो ठीक है सजादो खुद ही इसे और बनादो चुडेल जो लड़के पक्षी देख कर ही भाग जाएं कालू कव्वे की ये बास सुनकर गोरी कोकी को गुडिया के घर ले जाती है गुडिया आज कोकी की साधी है क्या तू इसका मेकप कर देगी हाँ हाँ आंटी जी क्यों नहीं मैं कोकी का बहुत संदर से ब्राइडल मेकप करूंगी फिर गोडिया कोकी का जल्दी से ब्राइडल मेकप शुरू करती है गोरी को गोडिया का मेकप बहुत पसंदा रहा था कुछी देर में कोकी सारा मेकप खतम कर देती है रानो अच्छा क्या तूने जो गोडिया को मेरी तरह डाटा नहीं वरना आज वो इतनी अच्छी मेकप आर्टिस्ट कैसे बनती हाँ गोरी बहन, खुनर तो बच्चे का बच्चपन में ही दिख जाता है कैसे छुप छुप के गुडिया मेरे जाने के बाद मेकप किया करती थी और दूसरों का भी, और देखें, आज पूरे जंगल में मेरी बेटी गुडिया का नाम है उसका जैसा मेकप करना कोई नहीं जानता, बड़ी दूर दूर से पक्षी आते हैं हमारे घर रानो बहन, अब पुराने जगडे माफ करो, और मेरी बेटी की शादी में चलो गोरी, मैं तो कब का सब कुछ भूल चुकी हूँ, हम दोनों कोई की साधी में जरूर चलेंगे फिर रानो गोडिया भी जल्दी से तयार होकर कोई की साधी में चली जाती हैं और खुसी-खुसी कोई की साधी हो जाती है प्यारी दोस्तों, आपने भी बशपन में अपनी मम्मा के मैकप से चुप-चुप कर मैकप किया है तो हमें कमेंट करें, आपका धन्यवाद तुन्नो चड़ा मेहनत मजदूरी करके अपनी परिवार का पालन पोसन कर रहा था इस महंगाई के जमानी में तुन्नो के परिवार का गुजारा बड़ी कठनाईयों से होता था जब उसे काम मिल जाता, तो उसका परिवार भरपेट बोजन खाता लेकिन किसी-किसी दिन काम ना मिलने की वज़ा से उनको भूंका ही सोना पड़ता तुन्नो जी, कल दिवाली है, कहीं से पैसों का इंतजाम हो जाता, तो बच्चों के लिए थोड़ी मुठाई और पकवन बना देती वरना दिवाली के दिन भी हमारे दोनों बच्चे उदास रहेंगे मैं क्या करू रानो जी, चार दिन से कोई काम नहीं मिला रोज पूरे जंगल में जाता हूँ, और खाली हाथ ही लाटाता हूँ हो सकता है आज मुझे कोई काम मिल जाए, क्योंकि कल दिवाली है लक्ष्मी मा की किरपा आप पर हो, और तुम्हें काम मिल जाए हे लक्ष्मी मैया, किरपा करके इनको काम दिला देना वरना हम गरीबों की दिवाली कैसे मनेगी अब तो तुम्हारा ही सहारा है अपनी पतने की बात सुनकर टुन्नोचडा काम की तलास में निकल जाता है वो एक दुकान से दूसरी दुकान पर जाता है मगर उसे कहीं भी कोई काम नहीं मिलता मुझे कैसे भी करके आज घर पे पैसे लेकर जाना होगा मैं अपने बच्चों के चहरे पर उदासी नहीं देख पाऊंगा ऐसे सोचते हुए टुनोचडा एक बड़े दुकान पर जाता है वहां के मालिक से काम की बात करता है मालिक जी मालिक जी मुझे आपके दुकान में कोई काम मिलेगा मैं सब कर दूँगा अरे अब तो दुकान बंद करने का समय हो गया है और कल दिपावली है तो दुकान भी बंद रहेगी इसलिए तुम जाओ कोई काम नहीं है मालक जी मालक जी किर्प्या करें कल दिवाली है मुझे पैसों की सक्त जरूरत है इसलिए मैं कोई भी काम करूंगा बस मेरे बचों की दिवाली मनवा दो मैं बहुत गरीब हूँ ठीक है ठीक है कल सुबा इस पते पर आ जाना मैं तुझे काम दे दूंगा और ये रख सो ये तो बड़ी खुसी की बात है आपको काम जो मिल गया अब हमारे बच्चे भी दिवाली अच्छे से मना पाएंगे ममा ममा कल मेरे लिए कचोड़ी बनाना और मेठे में बर्फी लाना ममा मेरे लिए तो थोड़े से पटाके और फुल जड़ी ले आना ठीक है मेरे तो कल पापा सब ले आएंगे अब आप सो जाओ फिर रानो अपने दोनों बच्चों को सुला देती है अगली सुबा के छे बजे थे रानो चड़िया टुन्नु चड़े को जगाती है तुन्नु जी उठे सुबा हो गई है आपको कालू सेट के घर काम पर जाना है रानो ज नाक की तरह तप रहा है भगवान मेरे साथ ही ऐसा क्यों करते हैं जेव में एक भी पैसा नहीं और तवियत भी खराब हो गई लेकिन मैं जाओंगा मुझे जाना होगा मालिक के घर तुन्नु जी आप इस हालत में काम कैसे करोगे आपको बहुत तेज बुखार है रानो जी अगर मैं नहीं जाओंगा तो बच्चों के लिए मिठाई और पठाके कहां से लाओंगा मुझे जाना होगा नहीं टुन्नु जी आप घर पर आराम करें मैं चली जाती हूं मालिक के घर ये कहकर रानो चडिया कालू कव्वे के पते पर चली जाती है और उससे बाते करती है मालिक जी कल आपने मेरे पती टुन्नो को काम पर बुलाया था अचानक से उनकी तबियत खराब हो गई इसलिए उनकी जगापर मैं आई हूँ आप जो भी काम है मुझसे करवा ले कालू जी आप भी ना हर किसी पक्षी को घर पे बुला लेते हो गोरी जी कल इसका पती मुझसे बहुत बिनती कर रहा था तो मैंने सोचा घर में दिवाली की पाटी है कोई ना कोई काम कर ही देगा जान ना पहचान बनने चले हैं गरीबों के मसीहा और तुम चड़िया अच्छे से सुनो अच्छे से बगीचे की साफाई करो और स्टोर रूम से लड़ी लिकार कर सारे बगीचे में लगा देना तुझे तेरे पैसे साम को मिल जाएंगे ठीक है मैम साब मैं सारे काम अच्छे से कर दूंगी आप बिल्कुल चंता ना करें फिर गोरी कवी घर के अंदर चले जाती है और कालू कवाबी कुछ काम से घर से बाहिर चला जाता है मैं जलदी जलदी बगीचे का काम खतम करती हूँ फिर पैसे लेकर तुन्नो जी को भी तो दिखाना है उन्हें बहुत तेज बुखार है ऐससे सोचकर रानो जलदी जलदी काम करती है गोरी का बेटा जगु बहुत सैतान था, वो हर समय कोई न कोई सैतानिया करता रहता ये नई नोकरानी तो बहुत भोली है, इससे ही थोड़ी सरारत करता हूँ जब ये स्टोर रूम में जाएगी तो पहले से ही अंदर रखे पठाकों में आग लगा दूँगा जब अंटी डरेंगी तो बड़ा मचा आएगा ऐसे योजना बनाकर जगु कवव स्टोर रूम के अंदर चला जाता है और पठाकों की लड़ी को जला देता है अब नई नोकरानी को जल्दी से स्टोर रूम के अंदर भेजता हूँ जगु कवव दरवाजे पर बैठा सोच रहा था तबी वहाँ पर गोरी भी आ जाती है जगु बेटे आप यहां क्या कर रहे हो जाओ टेबल पर मैंने दूद रखा है वो पीलो मैं भी आती हूँ इतना कहकर गोरी कवी स्टोर रूम के अंदर चली जाती है पठाके की लड़ी जल रही थी एक दम से आग परदे में लगती है और फिर पूरे कमरे में फैल जाती है ममा ममा अंदर ममा है ममा को बचाओ कोई जग्गू की ऐसी चीक सुनकर रानो चड़िया अंदर आती है जग्गू बेटे आप यही रहें मैं आपकी ममा को कुछ नहीं होने दूगी फिर रानो चड़िया अपने जान की परवा किये बिना आग में चली जाती है और बेहोस गोरी को बाहर लाती है कालू कवा भी वहा पर आ जाता है गोरी गोरी आप ठीको और यह आग कैसे लगी पापा ममा यह आग मेरे कारण लगी मुझे माफ कर दे मैं आगे से कभी सेतानी नहीं करूंगा रानो चड़िया आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आज आपना होती तो मेरी पतनी जलकर मर जाती नहीं नह को यह 5000 रुपे मेरी तरफ से आपके परिवार के लिए दिवाली का छोटा सतौफा और मेरी जान पचाई इसके लिए तुमारे पती की नौकरी पक्की कल से वो हमारी दुकान में काम क्या करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद मैं साब आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने तो मेरी सारी चिंताई दोर कर दी अब मैं टुन्नू जी का इलाज भी कराऊंगी और अपने बच्चों के लिए मिठाई पठा के भी ले जा पाऊंगी फिर रानो चडिया खुसी खुसी घर जा दी फिर वो परिवार लक्ष्मी जी की पूजा करता है मिठाई दिये पठा के जलाकर दिवाली का त्योहार मनाते हैं प्यारी दोस्तों दिपावली के पावन त्योहार पर अपने से गरीब लोगों की मदद जरूर करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपको हमारी दो दिन वाद करवा चौत है क्या तुमने करवा चौत के नई नई सौपिंग कर ली है नहीं गोरी बहन अभी तक तो कुछ भी नहीं खरीदा तो क्या करवा चौत निकल जाएगा तब खरीदोगी अभी से सुरू करोगी तब जाके खतम होगा ठीक है गोरी कवी हम आज ही चलते हैं बजार पूरा सामाल आराम से खरीदेंगे मैं तो कहती हूं हम एक लिष्ट बना लेते हैं हर बार कुछ ना कुछ भूल जाते हैं पिछली बार मैं अपने बिलाउज के लटकन लाने भूल गई थी पड़ास की कोयल ने सो रुपे के दिये थे लटकन तो फिर ठीक है हम रानों चुडिया को भी ये बता देते हैं वो भी हमारे साथ चलतेगी और लिष्ट भी उसी के घर बना लेंगे ऐसे बाते कर वो तीनों चुडिया के घर चली जाती हैं ममा ममा आज कलास में टीचर जी ने मुझे फिर से खड़ा किया बोल रही थी कल अपनी ममा के और गलती मेरी है लेकिन क्यों ममा आप मेरी तीच क्यों नहीं देती कुकू आपके पापा का ना तो कोई पתर आया है और नहीं उन्होंने एक रुप्या भी भी अपर अहले मेरे पास तो फिर फैसला हो गया ममा मैं कल से सकूल नहीं जाओंगी जब पापा आकर मेरी फीस भर देंगे मैं तबी सकूल जाओंगी ये कहकर कुकु कुखुसी से उचलती हुई दोस्तों के साथ खेलने चली जाती है लूसी तोती और गोरी कवी ने कुकु की बातों को थोड़ा थोड़ा सुन लिया था रानो चडिया ये कुकु क्या कहकर गई है और वो सकूल क्यों नहीं जाएगी लूसी आठ मैने से टुन्नो जी का कोई पत्र नहीं आया है इसलिए कुकु की फीस रुकी हुई है तो बस कुकु की टीचर जी ने सकूलना आने की उससे बात कही इसलिए वो कहती हुई गई है कोई बात नहीं चडिया बहन हो सकता है वदेश में टुन्नो भाया खूब तरक्की कर रहे हो इसलिए आपको पत्र लिखना भी भूल गे होंगे लेकिन आप चिंता ना करो हाँ हाँ गोरी वदेश में गोरी चिट्टी चडियाए रहती है मेरी एक पिंकी सहेली के साथ भी ऐसा ही हुआ उसका पती मदेश में जाकर हमेशा हमेशा के लिए बस गया बिचारी पिंकी आज भी उसका इंतजार करती है आप दोनों कैसे बाते कर रही हो, मेरे तुन्नु जी ऐसे बिल्कुल नहीं है, जैसा आप सोच रही हो होरी कवी हरी तोती, जरा मू समहल के बाते करें, तुन्नु भाया रानों और अपने बेटे को छोड़ कर कहीं नहीं जा सकते, हम जिस काम के लिए आए हैं, उसी की बाते करो माफ करना लूसी, मगर सच तो यही है, अब रानों को भी यह मानना होगा, आज नहीं तो कल, चलो हरी तोती, हम सापिंग करने चलते हैं, अब रानों क्या करेगी, बेफजूल की खर्ची करके गोरी, मुझे अपने पती पर पूरा भरोसा है, वो जरूर आएंगे, लूसी बहन, मेरे पास रुपिय नहीं है, जो मैं नया सिंगार खरीद सकूँ, इसलिए मैं पुराने सामान से ही वरत रखूंगी, आप सब जाएं, ऐसे बाते करवे तीनों रानों के घर से चली जाती हैं, और धेर सारी सौपिंग करती हैं, अगले दिन चडिया चुपचाप अपने घर के दरवाजे पर बैठी हुई थी, चडिया को अकेला देख गोरी कवी उसके पास आती है, ये देख रानों, कल मैंने कितनी धेर सारी सौपिंग की हैं, लाल बनार सी साड़ी, नया जरा बता तो, तुझे कैसा लगा मेरा सामान, बहुत संदर है आपका सामान, हाँ, मैं भी किस से पूछने आ गई हूँ, तुम तो मेरे सामान को देख कर जलोगी ही, आखिर पती जो चला गया तुमें छोड़ के, गोरी बहन, आप ये कैसी बाते करती हो, मैं भला आपके सा कर क्यों जलोगी, जलने के अलावा और काम भी कियार है गया तेरे पास, इतने महेंगे सामान को देख कर तेरा मन भी जलचा रहा होगा, मगर तेरी फूटी किसमत तेरा पती बीच ला गया, और फूटी कौडी भी नहीं है, गोरी आप तो कुछ काम करती नहीं हो, अब से किरप्या मुझे मेरा काम करने दें ऐसे कहते हुए गोरी कवी चडिया से मुहू बनाते हुए अपना पूरा सामान ले जाती है अब तो गोरी को जो भी पक्षी मिलता उससे चडिया के पती की ही बाते करती मिठू कबूतर बुलबुल आप सब को चडिया के बारे में कुछ पता भी है गोरी मैं तो कलसाम को ही गई थी चडिया के घर सब कुछ ठीक था फिर अब क्या को गया मोटो बुलबुल किसम उसे बताएगी रानो कि उसका पती उसे छोड़के हमेशा हमेशा के लिए वदेश में जा चुका नोंने रानों से रिस्ता खतम कर लिया है ये तो बहुत बुरा हुआ चडिया के साथ हम सब को जाकर उसे समझाना चाहिए कहीं गुस्से में कुछ करना बैठे कबूतर अभी अभी चडिया के घर से ही आ रही हो मैंने सो बार दरवाजा खट खटाया मगर चडिया ने दरवाजा नहीं खोला आप सब जल्दी जाएं मेरा तो दिल बैठा जा रहा है गोरी हम अभी जाते हैं और चडिया का दरवाजा तोड़ देते हैं कहीं अन्होनी न हो जाए गोरी की बाते सुन वो तीनों जल्दी में चडिया के घर चले जाते हैं हाँ हाँ जाओ जाओ और चडिया का दरवाजा तोड़ दो मुझे बड़ा मज़ा आएगा कबूतर अंदर से कोई भी आवाज नहीं आ रही आप जल्दी दरवाजा तोड़े मैं बहुत घबरा रहा हूँ मुझे से कुछ भी नहीं होगा कबूतर जट से चडिया का दरवाजा तोड़ देता है सबी रानों चडिया वहाँ पर आ जाती है कबूतर भाया ये आपने क्या किया मेरे घर का दरवाजा क्यों तोड़ दिया कोई बात थी तो मुझे करते गुस्सा मेरे दरवाजे पर क्यों निकाला चडिया बहन आप घबराई नहीं आपको जीना होगा कुकु के लिए और हम सब आपके साथ हैं कोई भी समस्या हो तो मुझे बताना मैं आपकी मदद जरूर करूंगी हाँ हाँ चडिया तुन्नो चडिया को नरक में भी जगे नहीं मिलेगी उसने आपके साथ बहुत गलत किया है आप सब जाए यहां से और मेरे पती के बारे में कुछ बुरा ना बोलें कल करवा चोथ है वो हमसे मिलने जरूर आएंगे यह कहकर रानो चडिया अपनी बेटी को लेकर घर के अंदर चली जाती है चले चले दोस्तों रानो अभी बहुत दुखी है वो इस कड़वे सच को अपना नहीं पा रही फिर वो सभी अपने अपने घर चले जाते हैं रात हो जाती है तुन्नो जी आप ठीक तो है ना कल करवा चोथ है आपको हर बार की तरह इस बार भी आना होगा पता नहीं ये जालम लोग आपके बारे में क्या-क्या बोल रहे हैं आपको आना होगा ऐसे सोचते हुए सारी रात निकल जाती है आज करवा चोथ था रानो ने भी वरत रखा था वो अपने घर की छस से तुन्नो चड़े के आने का इंतजार कर रही थी सुभा से साम और साम से रात हो जाती है मगर तुन्नो चड़े का कोई अता पता नहीं था रानो बहन अब तो चांद भी निकल आया है आप कुछ खा ले तुन्नो चड़ा नहीं आएगा नहीं लूसी वो जरूर आएंगे ऐसे में बीच में वरत नहीं तोड़ूंगी चड़िया किसी की बात सुनने को तयार नहीं थी अब एक एक करके सारे पक्षी उसे देख रहे थे तभी जोर से चड़िया च्वीक थी है तुन्नो जी आ गए वो देखो मेरे तुन्नो जी आ गए तुन्नो को देखकर चड़िया के खुशी के ठिकाने नहीं होते तुन्नो जी पता था मुझे आप जरूर आएंगे रानो माफ कर दे मुझे एक बहानक एक्सिडेंट में मेरी यादास चली गई थी भगवान का लाख लाख शुकर है जो आज के दिन उन्होंने मेरी यादास लोटा दी और मैं तुमारे पास आ गया वरना तुमारा विश्वास तूट जाता फिर टन्नो चुडा रानो चुडिया को मिठाई खिलाता है इस तरह से वो दोनों खुसी-खुसी अपना वरत पूरा करते हैं तो प्यारे दोस्तों इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है किरप्याकर हमें कमेंट में बताएं आपका धन्यवाद